नमस्कार सभी को, मैं नील बेनीवाल Ours Education के इस प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं। HSSC के जो आपके एग्जाम हुए थे आपको पता है 20 अगस्त तक, और इनकी जो है ऑफिशियल आंसर की जो है वो जारी कर दी गई है। तो जिन बच्चों ने एग्जाम दिया है वो यहाँ पे अपनी आंसर की मैच कर सकते हैं। और हमने क्या है, जिन बच्चों के भी आगे एग्जाम है, यानी जो Haryana police का जो आगे तैयारी कर रहा है, इसके अलावा ग्राम सचिव का जिनका पेपर है या सीईटी की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए क्या है, हम यहाँ पे अलग अलग सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, ताकि जो है यहाँ से जो आपके नेक्स्ट एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि HSSC बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे देती है जो प्रीवियस ईयर पेपर में आए हुए थे। और ये जो आपके पेपर में 20 अगस्त तक, इनमें काफी नए क्वेश्चन जो वो haryana gk के पूछे गए हैं, जो हम यहाँ पे जो है कवर करते चलेंगे साथ साथ में, और अलग अलग सब्जेक्ट वाइज जो है सारे के सारे क्वेश्चन कवर करते चलेंगे। 2 अगस्त से स्टार्ट हुए थे, 2 से लेकर 5 अगस्त तक के हम पहले एनालिसिस कर चुके हैं, जाकर देख सकते हैं haryana gk के क्वेश्चन। आज हम कहां से 6 अगस्त से स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले आपके सामने जो क्वेश्चन रहेगा, और ये सारे के सारे जितने भी क्वेश्चन है सारे HSSC की ऑफिशियल आंसर की जो है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं कि HSSC ने कौन सा आंसर जो है वो सही माना है। देखिए यहाँ पे दिया गया कि 1805 में ब्रिटिश काल में हरियाणा को दो भागों में विभाजित किया गया था, एक था छोटा एक था बड़ा। छोटे भाग को क्या कहते हैं, देखिए 1805 जब आपका हुआ था उसमें ब्रिटिश काल ने यहाँ पे जो दिया गया है कि दो भाग में विभाजित किया गया। एक तो आपका छोटा था जिसको आपका क्या बोला जाता था, असाइंड टेरिटरी बोला जाता था, या निर्दिष्ट क्षेत्र जिसको बोल सकते हैं। तो यहाँ पे इसने छोटे भाग का पूछा तो कौन सा बनेगा, यहाँ पे राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। इसके अलावा कौन सा, एक तो छोटा था, बड़ा भाग कौन सा था, तो बड़ा भाग जो था उसको किसके अंडर में किया। देखिए इन दोनों के बारे में आपको बस इतना ध्यान रखना है, एक तो जो छोटा भाग जो है इसको किसके अंडर में रखा, तो इसने जो है डायरेक्ट जो कंपनी जो कंपनी शासन कंपनी शासन चल रहा था जिस टाइम पे, तो डायरेक्ट कंपनी के अंडर में आया था कौन सा, जो आपका छोटा क्षेत्र था जो हमारा असाइंड टेरिटरी था। और जो बड़ा भाग जो था इसको किसके, जो आपके लोकल रूलर जो थे, लोकल जो आपके रूलर थे उनके अंडर क्या है, उनके अंडर कर दिया गया था कि इसको बड़े भाग को जो वहां के राजा थे, जो छोटे छोटे सल्तनत बंटी हुई थी उसके अंडर कर दिया गया था बड़े भाग को। तो इन दोनों के बारे में आपको ध्यान रखना है। जैसे यहाँ पे जो असाइंड टेरिटरी जो है इसमें आपके कौन कौन से क्षेत्र आते थे, बस आपको ये ध्यान रखने हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपका पानीपत जो है इसमें आता था, पानीपत पानीपत आता था। इसके अलावा सोनीपत, पानीपत सोनीपत आता था। इसके अलावा झिरका, झिरका सोना, झिरका सोना, इसके अलावा आपका रेवाड़ी, नू, आपका हथीन, ये सारे के सारे किसमें आपके असाइन टेरिटरी में आते थे, ये आपको ध्यान रखना है। और जो आपके बड़े पार्ट जो थे वो किसके अंडर आते थे, तो जो लोकल किंग हुआ करते थे, नवाब हुआ करते थे, उनके अंडर में ये जो आपका रहा करता था। इसके बाद क्या है आपका, ये 1805 की बात है जब दो भागों में बांटा गया था। बाद में लेटर जाकर क्या 1809 में क्या किया, आपका छोटा और बड़ा टोटली जो भाग है वो जो अंग्रेज जो है ब्रिटिश ने यानी कंपनी जो है अपने अंडर कर लिया, यानी 1809 में जो है टोटली जो है किसके अंडर आ गया, तो कंपनी के अंडर में फुली कंट्रोल आ गया था। बस आपको ये ध्यान रखना। तो यहाँ पे कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट इसके बाद नेक्स्ट रहेगा कि यहाँ पे पूछा गया कि नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो था वो आपका कहाँ पे स्टाब्लिश किया गया। स्टार्टिंग में जो है पहले इसको कहाँ पे 1923 में इसको स्थापित किया गया था और बाद में करनाल में जो है इसको स्थापित कर दिया गया। तो यहाँ पे पूछा गया कहाँ पे, तो ये बेंगलोर में की गई थी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। जब इसका बेंगलोर में इसकी स्थापना की गई तब इसका नाम क्या था, तब इसका नाम था imperial imperial institute imperial institute of husbandry and dairy, husbandry husbandry and dairy, short में लिख रहा हूं, आप इसको ध्यान रख लेना। Husbandry and dairy, imperial institute of husbandry and dairy जो है इसका नाम हुआ करता था जब 1923 में इसकी स्थापना हुई, कहां पे, बेंगलोर में। और उसके बाद क्या है 1930, इसको यहाँ पे लिखते हैं 1936 में जो है इसका नाम क्या कर दिया गया, बिल्कुल शॉर्ट में कर दिया गया, इंपीरियल डेयरी जो है इसका नाम रख दिया गया आपका कब, 1936 में। इसके बाद क्या है 1947 जब आया तब इसका नाम क्या कर दिया गया आपका नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट किया गया, कब, 1947 में। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ से ध्यान रखनी है। और इसके बाद क्या है आपकी जो एनडीआरआई जो है इसकी वैसे तो 1923 में हुई थी, कहाँ पे, बेंगलोर में, और बाद में करनाल में इसको स्थापित किया गया। चलिए ये क्वेश्चन आपके लिए कब किया गया बता देना, क्योंकि ये काफी बार क्वेश्चन रिपीट में आया हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, और बेंगलोर आपका क्या सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया बोला जाता है, सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया यानी सिलिकॉन घाटी किसको आपका बोला जाता है, बेंगलोर को। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए यहाँ पे जो दसवां क्वेश्चन दिया गया कि बड़खल झील जो है हरियाणा के डैश जिले में स्थित है। तो कहाँ पे रहेगी बड़खल झील, तो आपको पता है कहाँ पे आएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है आपका फरीदाबाद। फरीदाबाद में जो है कब बड़खल झील की स्थापना हुई, ये भी कई बार है, उन्नीस सौ सैंतालीस में बनी झील जो कि फरीदाबाद में कौन सी आपकी बड़खल झील रहेगी। इसके अलावा आपका फरीदाबाद में कौन है, तो जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कौन सा, नाहर सिंह स्टेडियम। नाहर सिंह स्टेडियम जो है वो आपका कहाँ पे रहेगा, तो ये भी आपका फरीदाबाद में रहेगा, नाहर सिंह स्टेडियम। अब देखिए नाहर सिंह स्टेडियम जो है किसके लिए फेमस है, तो क्रिकेट के लिए आपका रहेगा ये वाला स्टेडियम। अब एक क्वेश्चन यहाँ पे एक नया क्वेश्चन ये बनता है कि आपके हरियाणा में यानी हरियाणा राज्य में पहला जो है रणजी मैच कहाँ पे खेला गया, तो आपका नाहर सिंह स्टेडियम में खेला गया हरियाणा का पहला रणजी मैच। और कब खेला गया, 1982 में खेला गया, आप ये भी ध्यान रखेंगे। इसके अलावा फरीदाबाद में आपका कौन सा है, तो फरीदाबाद में आपका रहेगा यहाँ पे Aravali golf course, Aravali Aravali golf course जो है वो आपका कहाँ पे रहेगा, तो ये आपका अरावली गोल्फ गोल्फ कोर्स जो है ये आपका फरीदाबाद में रहेगा। इसके अलावा फरीदाबाद में जो आपका देश का पहला पैरालंपिक भवन जो है उसकी स्थापना कहाँ पे की गई, फरीदाबाद में की गई है। तो ये आप ध्यान रखोगे। हरियाणा का पहला नगर निगम आपका कौन सा था, तो फरीदाबाद, ये भी आप ध्यान रखोगे। और फरीदाबाद की कोई भी सीट जो है वो आरक्षित नहीं है। ये सारी की सारी चीजें आप नोट करोगे, यहाँ से कई बार जो है एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद करनाल जो आपका करण नगरी हो जाएगा, औद्योगिक नगरी आपका फरीदाबाद रहेगा। सबसे ज्यादा जनसंख्या जो है आपकी फरीदाबाद में। करनाल करण नगरी धान का कटोरा रहेगा। सिरसा आपका कौन सा संतों की नगरी, हिसार आपका स्टील सिटी मैग्नेट सिटी रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि हरियाणा का जो रेवाड़ी रेलवे हेरिटेज म्यूजियम जो है विश्व के सबसे पुरानी परंतु कार्यरत भाप इंजन है उसे कहते हैं। तो देखिए आपके रेवाड़ी जो आपका रेवाड़ी रेलवे हेरिटेज म्यूजियम है उसमें आपका इंजन रखा गया है जो कि आपका विश्व का दुनिया का सबसे पुराना है और अभी तक ये चलता है यानी कार्यरत है, वर्किंग में है। तो आपका कौन सा रहेगा, फेरी क्वीन रहेगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया, फेरी क्वीन जो है कितना पुराना है, तो लगभग एक सौ बासठ साल पुराना है, ये एक सौ बासठ है, ध्यान रखना, एक सौ बासठ साल लगभग ये पुराना है। और इसको 1998 में, इसको किसमें इसका नाम दर्ज हुआ, तो Guinness world of book record में, गिनीज में, Guinness book of world record में इसका नाम दर्ज किया गया 1998 में। किसके तौर पर, तो सबसे पुराने कार्यरत भाप इंजन के तौर पर, जो कि यहाँ पे दिया गया the world oldest still functional steam locomotive के तौर पर जो है इसको जो गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में इसका नाम दर्ज किया गया कब, 1998 में, ये भी आप ध्यान रखोगे। राइट आंसर कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर डी बनेगा, फेरी क्वीन। रेवाड़ी आपका हरियाणा का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन जो है कौन सा रहेगा, आपका रेवाड़ी रहेगा, ये भी आप ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे देखिए रेवाड़ी, यहाँ पे जो दिया गया है कौन सा, ये वाला रेवाड़ी। तो देखिए रेवाड़ी से काफी सारे क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए थे, सारे हम एक साथ कवर करेंगे ताकि आपके सारे के सारे डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाए। एक तो आपका पूछा गया था जो इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय, इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय जो है वो कहाँ पे है, तो इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी जो है वो कहाँ पे रहेगी, तो ये आपका मीरपुर रेवाड़ी में रहेगी। ये क्वेश्चन पूछा गया, अगर आपने पहले की क्लास देखी है तब उसमें ये वाला क्वेश्चन आया था मीरपुर रेवाड़ी में। इसके अलावा दूसरा कौन सा पूछा गया था, एक आपका मोर और चिकारा प्रजनन केंद्र का पूछा गया था, मोर और चिकारा प्रजनन केंद्र जो है वो कहाँ पे रहेगा, तो ये आपका झाबुआ रेवाड़ी में रहेगा। कहाँ पे, झाबुआ रेवाड़ी में रहेगा। अब यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन ये वाला है जो कि काफी ज्यादा डाउट क्रिएट करता था बच्चों में, जो कि आपका पूर्वी कृषि, पूर्वी कृषि जलवायु क्षेत्र का आपका जो केंद्र जो है, पूर्वी कृषि जलवायु क्षेत्र का आपका केंद्र कौन सा है, शायद इसी तरह का क्वेश्चन था। और इसमें आपका कौन सा, करनाल जो है इसका राइट आंसर बना था, पूर्वी कृषि जलवायु अनुसंधान केंद्र। लेकिन यहाँ पे क्या है, जो पश्चिमी वाला जो था इसमें काफी ज्यादा डाउट था। पश्चिमी कृषि आपका जलवायु क्षेत्र जो है उसका आपका केंद्र कहाँ पे आएगा, तो ये कहाँ पे बावल में आएगा, ये आपको ध्यान रखना है। ये क्वेश्चन पहले भी आपके क्लर्क के एग्जाम में पूछा गया था, तब इसका बावल जो है वो राइट आंसर माना गया था। अब भी आपको ध्यान रखना है, अगर पूर्वी तो अभी एग्जाम में आ गया, अगर पश्चिमी आ जाए तो आपको क्या करना है, बावल करना है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये बावल आपका कहाँ पे पड़ता है, तो ये आपका रेवाड़ी में पड़ता है। रेवाड़ी की आपकी आरक्षित सीट कौन सी है, तो ये वही बावल है। और यहाँ पे आपका जो है पश्चिमी क्षेत्र का आपका कृषि जलवायु केंद्र पड़ेगा कहाँ पे, बावल में। तो I think ये डाउट आपका क्लियर होगा। देखिए इस तरह के क्वेश्चन जो हो वो आपके सारे के सारे haryana gk के जो है वो आपके कवर किए जाएंगे, ताकि आने वाले एग्जाम्स में अगर यहाँ से कोई क्वेश्चन आ जाए तो आपके कोई भी गलत ना हो, सारे के सारे क्वेश्चन जो आपके अच्छे से कवर हो जाए। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका जो रहेगा, और हाँ रेवाड़ी आपकी कौन सी है, तो पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है, पीतल नगरी। और एक आपका कौन सा, अगर रेवाड़ी ऑप्शन में ना आए तो जगाधरी जो है वो आपका पीतल नगरी माना जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, जो पंद्रहवां क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि आपका डैश को भिवानी से निकाला गया और हरियाणा के एक नया जिला जो है वो बनाया गया, तो कब, तो यहाँ से आपका एक दिसंबर 2016 को चरखी दादरी जो है एक आपका बाईसवां जिला बना था हरियाणा का। और किससे निकाला गया, तो भिवानी से भी निकाला गया और कुछ एक हिस्सा जो है वो आपका महेंद्रगढ़ से भी लिया गया था। कहाँ से, महेंद्रगढ़ से भी कुछ एक हिस्सा लिया गया था। और उसके बाद क्या है आपका बाईसवें जिले के तौर पर बनाया गया था कौन सा, चरखी दादरी, एक दिसंबर, एक दिसंबर 2016 को बनाया गया था। तो ये आपको ध्यान रखना, राइट आंसर कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। अब यहाँ पे जो भिवानी दिया हुआ है तो भिवानी के बारे में भी देखो, एक तो आपका भिवानी है, एक तो आपका भिवानी, दूसरा कौन सा, सोनीपत। सोनीपत और भिवानी जो है दोनों एक साथ बने थे, तो कब बने थे, ये आपके बाईस, यहाँ पे 22 दिसंबर 1972 में बने थे। कौन से, आपके भिवानी और सोनीपत दोनों के दोनों, तो ये भी आप ध्यान रखोगे। राइट आंसर बनेगा कौन सा, option number C, Charkhi Dadri.
उसके बाद नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कि हरियाणा जो वन नीति वर्ष जो है कब बनाएगी, तो कब बनाएगी, इसका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे 2006 इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद बीसवां देखिए अठारह सौ सत्तावन का आपका जो है पहला विद्रोह हरियाणा में इस स्थान से आरंभ हुआ था। कहाँ से हुआ, तो देखिए अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी वो सबसे पहले कहाँ से, मेरठ से शुरू हुई थी। और कब हुई, तो ये आपकी दस मई, कहाँ पे लिखे, यहाँ पे देखिए दस मई अठारह सौ सत्तावन को कहाँ से, मेरठ की छावनी से ये शुरू हुई थी। और उसके बाद आपका कहाँ सबसे पहले कहाँ पे आई, तो अंबाला कैंट में आई, अंबाला कैंट में। और अंबाला कैंट में आपकी कब आई, तो ये भी आप ध्यान रखोगे तेरह मई अठारह सौ सत्तावन को अंबाला कैंट में पहुंची थी। अब आपके लिए यहाँ पे क्वेश्चन देता हूँ, अंबाला कैंट जो है इसकी स्थापना कब हुई, कमेंट करके बता देना ये वाला क्वेश्चन। लेकिन अभी देखिए यहाँ पे क्या हुआ, अंबाला में आपकी तेरह मई अठारह सौ सत्तावन में आई थी। और इसके बाद क्या है आपका सबसे पहला आपका इस समय जब आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, इस समय गुड़गांव, गुरुग्राम या गुड़गांव कह सकते हैं, इसका आपका जो है कलेक्टर कौन हुआ करता था, तो वो भी आपको ध्यान रखना है, कलेक्टर कौन, तो William Ford, William William Ford जो है इसका कलेक्टर हुआ करता था कहाँ पे, गुरुग्राम का, तो ये भी आप ध्यान रखोगे। और इसी युद्ध के बाद क्या है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद क्या हुआ, अठारह सौ अट्ठावन का जो एक्ट आया था, अठारह सौ अट्ठावन का इस अठारह जो आपका चार्टर एक्ट बोला जाता है, अठारह सौ अट्ठावन का चार्टर एक्ट, इसी के तहत जो आपका इसको आपका उत्तर जो आपका उत्तर उत्तर प्रदेश या उत्तर पश्चिमी प्रांत जो है उससे निकालकर इसको किसमें, पंजाब में विलय कर दिया गया। ये क्वेश्चन पूछा गया आपका जो आपका हरियाणा है इसको पंजाब में विलय कब हुआ, तो अठारह सौ अट्ठावन के चार्टर एक्ट के तहत अठारह सौ अट्ठावन में जो इसका पंजाब में विलय कर दिया गया था, तो ये भी आप ध्यान रखोगे। राइट आंसर कौन सा बनेगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर ए जो है अंबाला कैंट। अब आपके लिए क्वेश्चन था, इसका राइट आंसर आप ही को करना है, अंबाला कैंट जो है इसकी स्थापना कब हुई थी। नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि हरियाणा का जो प्रथम राज्यपाल जो है वो कौन थे, तो कौन थे, धर्मवीरा या धर्मवीर कह सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अब आपका यहाँ पे गवर्नर से कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि आपका क्या रहेगा, एक तो सर्वाधिक लंबे समय तक कौन रहते, तो वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती रहते। अब जल्दी जल्दी से क्वेश्चन करते हैं, देखिए वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती सबसे अधिक समय तक रहे थे, सबसे कम अगर पूछ ले तो सबसे कम कार्यकाल किसका रहेगा, तो ओ पी वर्मा का रहेगा, ओ पी वर्मा का। ये आप ध्यान रखोगे। अभी प्रेजेंट टाइम में आपके कौन है, तो बंडारू दत्तात्रेय जो है, बंडारू दत्तात्रेय अभी प्रेजेंट टाइम में आपके गवर्नर रहेंगे कहाँ के, हरियाणा के। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट है यहाँ पे कि आपका निम्न में से कौन सी रचना जो है बाणभट्ट की रचना है, तो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बनेगा हर्षचरित्र। हर्षचरित्र जो है ये किसके ऊपर है, तो आपके हर्षवर्धन के ऊपर लिखी हुई है, हर्षवर्धन के। और हर्षवर्धन का ही आपका दरबारी कवि कौन हुआ करता था, बाणभट्ट इसका दरबारी कवि था। और इसी हर्षचरित्र में देखिए जो हर्ष जो है हर्षवर्धन ये किसका पुत्र था, तो यहाँ पे देखिए प्रभाकर वर्धन, प्रभाकर वर्धन जो था आपका वर्धन वंश, प्रभाकर वर्धन, ये वर्धन वंश या हम कह सकते हैं पुष्यभूति वंश, उसका शासक था। इसके बाद इसके दो पुत्र हुए थे, कौन से, एक हर्षवर्धन था, एक हर्षवर्धन, एक आपका राज्यवर्धन था, एक हर्षवर्धन, एक राज्यवर्धन, एक राज्यश्री पुत्री थी, राज्यश्री पुत्री थी। तो ये जो है इसके तीन पुत्र और पुत्री थे। और इसके बाद क्या है, राज्यवर्धन की मृत्यु हो जाती है। इसके बाद हर्षवर्धन जो है आपका शासक बनता है कब, छह सौ छह ईस्वी में। अब देखिए यहाँ पे जो आपका प्रभाकर वर्धन जो है इसकी मृत्यु हो जाती है और इसके बाद इसी की मृत्यु के बाद जो है इसकी पत्नी जो है वो क्या है इसके साथ सती होती है। इसके बारे में ये जो इसकी पत्नी कौन थी? यशोमती। तो यशोमती जो है किसके? प्रभाकर वर्धन के साथ जो सती होती है। इस सारी चीज का वर्णन किसके साथ है कि प्रभाकर वर्धन की मृत्यु के बाद यशोमती इसके साथ सती होती है। ये हर्षचरित्र में इसका वर्णन किया गया है, जो कि आपकी किसकी? बाणभट्ट की रचना है। एक तो आपकी हर्षचरित्र हो जाएगी, दूसरी कौन सी? कादम्बरी। ये दोनों की दोनों रचना किसकी आपकी? तो बाणभट्ट की रचना रहेगी, ये आपको ध्यान रखना है। I think इतनी चीजें क्लियर होगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखिए कि which of the following national highway that pass through Haryana connect Delhi to Fazilka in Punjab. आपका क्या बोला गया कि निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग जो आपका हरियाणा से होकर गुजरता है और दिल्ली से जाकर आपका पंजाब के फाजिलका को जोड़ता है, तो कौन सा हो जाएगा? एन एच टेन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया तो एन एच नाइन भी किया गया, लेकिन अभी तक एच एस एस सी क्या मानती है? एन एच टेन ही जो इसका राइट आंसर मानती है। ये कई बार एन एच से जुड़ा हुआ ये वाला क्वेश्चन जो काफी बार रिपीट में आया हुआ है। अब देखिए ये वाला जो एन एच टेन है ये आपका कौन सा हरियाणा का सबसे बड़ा नेशनल हाईवे में इसको बोलेंगे, और इसकी लंबाई कितनी है तो लगभग दो सौ छियासी किलोमीटर इसकी लंबाई है। एग्जैक्ट अगर देखें तो दो सौ पिचासी पॉइंट नाइन किलोमीटर, दो सौ छियासी भी इसको बोल सकते हैं। तो ये इसकी लंबाई रहेगी जो कि आपका एन एच नाइन या टेन इसको बोल सकते हैं। ये आपका दिल्ली से आएगा और कहाँ से, उसके बाद रोहतक, दिल्ली से आपका रोहतक, झज्जर से सॉरी झज्जर बहादुरगढ़, उसके बाद आपका रोहतक, इसके बाद रोहतक से आपका कहाँ पे मैम, मैम के बाद हांसी, हांसी के बाद आपका कहाँ पे हिसार, उसके बाद अग्रोहा, अग्रोहा के बाद फतेहाबाद, फतेहाबाद के बाद सिरसा, और ये डबाली होता हुआ ये आपका कहाँ पे ये चला जाएगा फाजिलका में। तो ये आपका कौन सा एन एच टेन जो है ये आपका रहेगा, आपका हरियाणा का सबसे बड़ा जो है हम बोल सकते हैं इसको। इसके अलावा एन एच आठ जो दिया हुआ ये आपका किससे, तो दिल्ली को मुंबई से जोड़ता है। दिल्ली को मुंबई से आपका जोड़ने वाला कौन सा रहेगा, आपका एन एच आठ रहेगा। एन एच पैंसठ जो दिया हुआ ये आपका नरवाना राजगढ़ का रहेगा। इसके अलावा एन एच टू जो है ये आपका कौन सा, तो आपका दिल्ली से कलकत्ता जाता है, दिल्ली से कलकत्ता जाने वाला कोलकाता कह सकते हैं, ये आपका एन एच टू जो है ये रहेगा। तो I think ये एक चीज क्लियर होगी। यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर डी बनेगा, एन एच टेन। इसके बाद नेक्स्ट इसके बाद नेक्स्ट आपके सामने दिया गया कि हरियाणा के फतेहाबाद जिले में किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, तो किसके लिए, सूती धागा, स्टील, केमिकल या इनमें से कोई नहीं। देखिए ये क्वेश्चन जब पहले हमने डिस्कस किया था तब मैंने आपको बताया था कि आपका फतेहाबाद में जो आपकी पहली कॉटन मिल जो है आपकी फतेहाबाद की, वो कब बनी थी, तो 1963 में आपकी फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट की पहली जो है कॉटन मिल उसकी स्थापना की गई थी। तो इसके अकॉर्डिंग आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे सूती धागा होना चाहिए, बाकी यहाँ पे इनमें से कोई नहीं भी था तो उस समय ये डाउट में था, तो अभी ये कंफर्म हो चुका है। अगर आपके सामने ये वाला क्वेश्चन है तो आपको किसके साथ जाना है, सूती धागा जो है इसके साथ जाना है। तो राइट आंसर बनेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पे फतेहाबाद स्थापना कब हुई, तेरह सौ इक्यावन में हुई। फिरोज शाह तुगलक ने अपने बेटे फतेह के नाम पर इसका नाम बसाया था। और इसके अलावा एक क्वेश्चन और पूछा गया, इकदार, तो फतेहाबाद जो है इसका पुराना नाम क्या था, इकदार भी इसका नाम था। इसके अलावा और कौन सा, तो आपका पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट जो वो भी कहाँ पे, फतेहाबाद के आपके गोरखपुर में खोला गया है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये, ये चीज आपका राइट आंसर बनेगा यहाँ पे कौन सा, ऑप्शन नंबर ए सूती धागा। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि यह माना जाता है कि भीष्म की प्यास बुझाने के लिए हरियाणा के इस गांव में अर्जुन ने गंगा को जो है प्रकट किया था। कौन सी? बाण गंगा हम बोल सकते हैं। और ये कहाँ पे? ये आपके नरकात्री में हुआ था। कौन सा? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे इसका जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा? Option number B. इसके अलावा सन्निहित, सन्निहित सरोवर से क्वेश्चन पूछा गया था कि सात नदियों के संगम जो है वो कौन सा है, किस झील को बोला जाता है? तो आपका सन्निहित झील को बोला जाता है। कहाँ पे रहेगी? कुरुक्षेत्र में रहेगी, आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे कि हरियाणा में इंदौरी नदी जो है इसका उद्गम स्थल कौन सा हो जाएगा? तो कौन सा आपकी दक्षिण हरियाणा की है, तो कौन सा आपका मेवात की पहाड़ियां जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए ये आपकी कहाँ के दक्षिण की है, इसके बाद ये कहाँ पे जाती है? तो साइबी नदी में जाकर मिल जाती है, यानी किसकी सहायक नदी है? तो ये साइबी नदी की सहायक नदी है। इसके अलावा इंदौरी का अगर प्राचीन नाम पूछ ले वो आपका क्या रहेगा, इसको यहाँ पे लिखते हैं। इंदौरी का जो आपका पुराना नाम क्या आएगा? तो अशुमती। अशुमती जो है इसका पुराना नाम है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इंदौरी नदी का राइट आंसर बनेगा कौन सा? मेवात हिल्स, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर। नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि पानीपत का जो है प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ? तो कब हुआ? 1526 में, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर है। और इस युद्ध के बाद जो है आपका भारत में पहली बार जो है किसका मुगल शासन जो है वो स्थापित हो गया था, कब? 1526 में। और 1526 के युद्ध के बाद जो है यानी 1526 का युद्ध जब हुआ था, ये इसको जीतने के बाद जो है आपका किसके, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था, इब्राहिम लोदी के बीच में। और इसको जीतने के बाद जो है काबुली बाग मस्जिद बनाई गई थी, कहाँ पे? पानीपत में ही। किसके द्वारा? बाबर के द्वारा। अपनी पत्नी काबुली बेग की याद में इसको बनाया गया था। तो आपकी ये भी ध्यान रखना है 1526 में काबुली बेग मस्जिद जो है वो कहाँ पे? पानीपत में, और बाबर ने इसको बनाया था। इस युद्ध में जो है इब्राहिम लोदी मारा गया था और युद्ध स्थल पर मारा जाने वाला पहला जो दिल्ली सल्तनत का शासक था वो कौन? इब्राहिम लोदी था। और दिल्ली सल्तनत जो है आपकी कब से? 1206 से लेकर 1526 तक था दिल्ली सल्तनत काल जिसको बोला जाता है। और ये काफी इंपॉर्टेंट है, अगर ये वाला पूरा जो है आपको ये टाइम पीरियड आपको अच्छे से कवर करना है, यहाँ से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। और इसके साथ ही क्या 1526 के युद्ध के बाद जो है दिल्ली सल्तनत जो है उसका समाप्ति हो गई थी यहाँ पे। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, वर्ष 2015 में जो है बैडमिंटन में विश्व में पहला स्थान प्राप्त करने वाली भारत के हरियाणा में जन्मे आपके पहले खिलाड़ी का नाम बताइए, तो कौन हो जाएगी? Saina Nehwal, option number C इसका राइट आंसर है। कहाँ से संबंध है? तो हिसार से इनका संबंध है। किस खिलाड़ी, किस खेल से? तो बैडमिंटन से ये जुड़ी हुई है। इसके अलावा पीवी सिंधु, I think ये नाम तो आपको अच्छे से याद होगा, इनका भी संबंध किससे है? तो इनका भी बैडमिंटन से इनका संबंध है, बैडमिंटन से इनका संबंध है। पूरा नाम क्या है इनका? तो पुसरला वेंकटा सिंधु जो है इनका, पुसरला वेंकटा सिंधु जो है इनका पूरा नाम है। और इनसे जो है अभी हाल ही में जो टोक्यो ओलंपिक जो हुए थे उसमें इन्होंने जो है कौन सा मेडल जीता है? तो इन्होंने जो है ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ब्रॉन्ज मेडल जो है वो जीता है किसने? पीवी सिंधु ने। और आपकी जो पहली इंडियन, आपकी फर्स्ट इंडियन जो है जिसने दो बार जो है आपका ओलंपिक में मेडल जीता है, दो मेडल जीते हैं किसमें? ओलंपिक्स में। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, कौन? पीवी सिंधु। तो इसके बाद नेक्स्ट देखिए, I think 55 clear होगा क्वेश्चन, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि निम्न में से किस वास्तुकार ने चंडीगढ़ में आपका नगर संग्रहालय जो है उसकी योजना बनाई? तो चंडीगढ़ का डिजाइन किसके द्वारा तैयार किया गया है? ली कार्बुजर के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर है। ली कार्बुजर कहाँ का निवासी था? चलिए काफी देर हो चुकी है, आपके लिए क्वेश्चन दे देते हैं। ये वाला बताइए कि ली कार्बुजर कहाँ का निवासी था। अब देखिए ली कार्बुजर ने जो है आपका चंडीगढ़ का आपका डिजाइन बनाया था, उससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, वो तो हम आगे डिस्कस ही करेंगे। इसने चंडीगढ़ को जो है एक ह्यूमन बॉडी की तरह इसको शेप दी थी और अलग अलग जो है उसका नाम दिया था, वो हम आगे भी डिस्कस करेंगे। इसके अलावा आपका यहाँ से चंडीगढ़ से क्वेश्चन पूछा गया था, जो ओपन हैंड मोन्यूमेंट जो है वो आपका किससे जुड़ा हुआ? आपका चंडीगढ़ से। वो खुला हाथ स्मारक इसको बोल सकते हैं, आपका चंडीगढ़ का फेमस है। राइट आंसर बनेगा कौन सा? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट देखिए 67 यहाँ पे कि हरियाणा की यह शैली आपकी गायकों के द्वारा पूछे जाने वाले प्रश्नोत्तरी के रूप में संचालित है, तो आपकी कौन सी हो जाएगी? तो आपके देखिए प्रश्न उत्तर किसमें पूछे जाते हैं? तो आपके लूर नृत्य में पूछे जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। अब देखिए लूर नृत्य ये आपका कब होता है? तो होली के समय इसको किया जाता है, होली के समय जो है ये, ये किया जाता है। लूर का मतलब क्या होता है? तो लड़की होता है, और इसमें आपका क्या प्रश्न उत्तर जो है इसमें पूछे जाते हैं, जो कि आपका यहाँ पे पूछा गया क्या प्रश्नोत्तरी, तो राइट आंसर बनेगा कौन सा? ऑप्शन नंबर सी। अब लूर नृत्य जो है ये आपका कहाँ पे किया जाता है? तो बांगर क्षेत्र में किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, बांगर क्षेत्र में आपका लूर नृत्य किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए यहाँ पे जो दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर डी, देखिए झूमर, झूमर जो आपका किस कौन सा है? तो इसको आपका क्या बोला जाता है? तो हरियाणवी गिद्दा बोला जाता है। हरियाणवी गिद्दा जो है कौन रहेगा? तो आपका झूमर रहेगा, ये आपको ध्यान रखना है, हरियाणवी गिद्दा। ये आपका जो है कहाँ से, ये पंजाब से के अकॉर्डिंग जो है इसको रखा गया, पंजाब से आया तो इसलिए हरियाणवी गिद्दा इसको बोला जाता है। जैसे आपका पंजाब का गिद्दा है उसी तरह से इसको हरियाणवी गिद्दा जो नाम दिया गया है। इसके अलावा आपका कौन सा फाग नृत्य, फाग नृत्य जो ये कब किया जाता है? तो ये आपका होली के आसपास किया जाता है, होली के आसपास ये वाला भी किया जाता है। और इसमें क्या है आपके पुरुष और स्त्री दोनों के लिए ये आपका डांस रहेगा, कौन सा? फाग नृत्य या फाग डांस इसको बोल सकते हैं। धमाल, धमाल आपका कौन सा? हरियाणा का सबसे पुराना अगर नृत्य पूछा जाए कौन सा, वो आपका धमाल रहेगा। और ये कब से आपका महाभारत काल से जो चलता आ रहा है कौन सा आपका धमाल नृत्य हो जाएगा, जो कि ये वाला क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा गया धमाल नृत्य। और ये कब फसल पकने पर जो है किया जाता है, फसल पकने पर आपका नृत्य किया जाता है किसके द्वारा? चांदनी रात में किसान के द्वारा जो धमाल नृत्य किया जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना। और ये क्वेश्चन एक बार आया भी था आपका, एक बार क्या अभी भी अभी के एग्जाम में भी पूछा गया था, हरियाणा का सबसे प्राचीनतम नृत्य कौन सा हो जाएगा? तो धमाल, क्योंकि ये महाभारत काल से चलता आया है। इसके बाद नेक्स्ट, इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे कि जब हरियाणा राज्य बना था तो संपूर्ण राज्य की साक्षरता दर जो है लगभग कितनी थी? तो 1 नवंबर 1966 की यहाँ पे बात हो रही है, और इस समय कितनी थी? तो वो आपकी लगभग 20% के आसपास थी। तो उस अकॉर्डिंग राइट आंसर कौन सा बनेगा? ऑप्शन नंबर डी, जो कि HSSC ने भी यही माना है, तो आपका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। आगे दोबारा से ये वाला क्वेश्चन रिपीट आएगा, उसमें जो है 20% इसका आंसर दिया गया है, वो भी आप आगे डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन दो बार रिपीट में आ चुका है, हो सकता है आगे भी एग्जाम में आ जाए।
अब देखिए निम्न में से आपको ये बताना इनकोरेक्टली मैच कौन सा है, तो यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन देखिए, इसमें हमने पहले डिस्कस किया था, दो यहाँ पे गलत है। कौन कौन सी आपका रोहतक में आपका कौन सा सोनीपत आएगा, इसमें टोटल जो है पांच आपके जिले आते हैं, सबसे बड़ा डिवीजन आपका कौन सा रोहतक है। देखिए गुरुग्राम या गुड़गांव कह सकते हैं, इसमें आपका पलवल, पलवल आपका इसमें नहीं आता, पलवल आपका फरीदाबाद में आता है। इसके अलावा आपका कौन सा हिसार, हिसार आपका कौन सा, हिसार में आपका फतेहाबाद आता है, बिल्कुल है। अंबाला में जो आपका मेवात नहीं आता, मेवात भी आपका किसका फरीदाबाद में आता है। अब देखिए यहाँ पे राइट आंसर कौन सा माना गया है, ऑप्शन नंबर डी माना गया, जो कि गलत है। और क्यों माना गया है, मैंने आपको पहले भी बताया था कि पहले आपके कितने चार मंडल हुआ करते थे, चार डिवीजन हुआ करती थी। उसके बाद क्या है 2017 में आपके जो है दो नए मंडल बने थे, कौन से, एक आपका करनाल और एक फरीदाबाद। अब ये दो नए बने थे, उसके बाद क्या है एचएसएससी देखिए अभी भी आपका पुराना डाटा उठा के चल रही है। और यहाँ पे देखिए जो गुरुग्राम में आपका कौन सा पलवल आया करता था पहले, और बाद में फरीदाबाद बनने के बाद ये फरीदाबाद में चला गया, तो उस अकॉर्डिंग एचएसएससी ने अभी भी क्या माना है, पलवल जो है वो किसमें आपका गुरुग्राम डिवीजन में आता है। तो यहाँ पे गलत कौन सा माना, तो अंबाला जो है आपका मेवात में आपका नहीं है, आपका सॉरी मेवात जो अंबाला में नहीं है, तो इसको यहाँ पे गलत माना है और आपका गुरुग्राम वाला बिल्कुल सही माना है। तो इस तरह से ध्यान रखना है, अगर आपके आने वाले एग्जाम्स में भी इस तरह से आ जाए तो आपको बस यहाँ से एक चीज ध्यान रखनी कि एचएसएससी किस तरह से जो है आपके उत्तर को, आपके आंसर को जो है मानती आई है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए कि which among the following is true with the respect of rapid metro rail Gurugram limited. तो आपका जो गुड़गांव का आपका रैपिड मेट्रो रेल जो है इसके संबंध में आपका कौन सा कथन जो है वो सत्य रहेगा। तो भारत की पहली पूर्णतः निजी आपकी आपकी फुली प्राइवेट फंडेड मेट्रो रहेगी, कौन सी आपकी जो रैपिड मेट्रो रेल गुरुग्राम दी हुई है। तो इसका ऑप्शन ए जो है ये राइट आंसर रहेगा, ये बाकी जो इसके गलत है। तो कौन सा ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट की आपका हरियाणा में O2 बैराज जो है वो किस नदी पर स्थित है, तो किस पे हो जाएगा आपका घग्गर हाकरा नदी पे। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका वो राइट आंसर रहेगा। O2 बैराज कहाँ पे पड़ता है, तो ये आपका सिरसा में पड़ता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और राइट आंसर बनेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे। इसके अलावा साहिबी आपकी दक्षिण हरियाणा की नदी है। यमुना आपकी जो है कहाँ से, चंपासर ग्लेशियर से निकलती है, ये एचएसएससी ने पूछा है। और जो आपके हरियाणा में कहाँ से, तो कलेसर के पास से जो है ये प्रवेश करती है। टांगरी जो आपकी कहाँ से, मोरनी हिल से निकलती है और ये आपकी जो उत्तरी उत्तर साइड से आपकी मोरनी हिल से यानी ऊपर साइड की ये नदी रहेगी शिवालिक की पहाड़ियों से। इसके बाद नेक्स्ट देखिए करनाल का युद्ध जो है वो सत्रह सौ उनतालीस में हुआ, भारत के मुगल शासक मोहम्मद शाह और किसके बीच लड़ा गया, तो आपका सत्रह सौ उनतालीस का जो युद्ध हुआ था करनाल का युद्ध आपका नादिर शाह और मोहम्मद शाह रंगीला के बीच में युद्ध लड़ा गया था। इस युद्ध में जो है कौन, नादिर शाह इसमें जीत गया था, मोहम्मद शाह रंगीला हार गया था। और इसी युद्ध के बाद जो है शाहजहां के टाइम में एक जो सिंहासन बनाया गया था, कौन सा, मयूर सिंहासन, और ये सिंहासन जो है अपने साथ ले गया था कौन, नादिर शाह, और इसके साथ ही कोहिनूर हीरा जो है वो अपने साथ ले गया था। अब ये क्वेश्चन जो है दो तीन बार रिपीट हो चुका है, इसको घुमा घुमा के पूछा गया कैसे कि किस युद्ध के बाद जो है आपका मुगलों का पतन होना शुरू हो गया, तो किसका, करनाल के युद्ध के बाद जो कि आपका सत्रह सौ उनतालीस में हुआ था। दूसरा कि करनाल का युद्ध किस किस के बीच में हुआ, तीसरा जो आपका इस तरह से यहाँ पे दिया हुआ है, तो इस अकॉर्डिंग जो है अलग अलग वे से पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखना है आपको, राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि आपको बताने हरियाणा में एच, यहाँ पे देखिए एच पी पी सी जो है इसका मतलब क्या है, तो ये फुल फॉर्म आपको ध्यान रखनी है, ये दोबारा भी पूछी जा सकती है। हरियाणा पावर परचेज सेंटर जो है इसका फुल फॉर्म रहेगी, ऑप्शन ए जो है इसका वो राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए कि हरियाणा के किस त्योहार में जो है विभिन्न आकृतियों की मिट्टी की बनी भंगूर आकृतियों को अविवाहित लड़कियों के द्वारा मातृ देवी की पूजा की जाती है, तो कौन सा रहेगा यहाँ पे? सांझी जो है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद ये देखिए यहाँ पे दोबारा से पूछ लिया वही वाला क्वेश्चन अभी मैंने आपको बताया था, सत्रह सौ उनतालीस इस युद्ध के बाद मुगल साम्राज्य ने अपनी गौरव खो दी, यानी अब मुगल साम्राज्य का जो पतन होना शुरू हो गया था, लोस्ट इट्स ग्लोरी। तो कौन सा? करनाल का युद्ध, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कौन सा एक हांसी का युद्ध जो हुआ था, हांसी का युद्ध ये कब हुआ, तो ये आपका एक हज़ार सैंतीस ईस्वी में हुआ हांसी का युद्ध। और इसके अलावा मेवात यहाँ पे जो दिया हुआ है, मेवात से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया, तो सदरुद्दीन मेवाती ने किया। सदरुद्दीन मेवाती ने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का मेवात से नेतृत्व किया, ये ध्यान रखना है। इसके अलावा रावण का मेला अगर पूछ ले कहाँ पे लगता है, तो मेवात में लगता है। इसके बाद नेक्स्ट कि हरियाणा नागरिक अध्ययन उड्डयन संस्थान की स्थापना कब हुई, उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई। इसमें क्या है, तीन पूर्व अध्ययन क्लबों को मिलाकर बनाया गया हो और निम्न में से कौन सा जो है इनमें से एक नहीं है, तो कौन सा नहीं है, तो ये क्वेश्चन दो बार रिपीट हो चुका है, तो कौन सा बनेगा, देखिए करनाल जो है ये आपका होगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए तो इसका सही है। इसके बाद कौन सा आपका रेवाड़ी जो है ये नहीं होगा, और पिंजौर भी आपका होगा, और हिसार भी है ये आपका होगा। अब होगा नहीं मतलब क्या है, इसने ये पूछा कि इनमें से कौन सा नहीं है, तो कौन सा नहीं होगा, रेवाड़ी जो है ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। बाकी इन तीनों को मिलाकर जो है आपका जो पूर्व तीन आपके जो यहाँ पे दिया हुआ है, तीन पूर्व अध्ययन क्लबों को मिलाकर स्थापना की गई है, तो इसके अकॉर्डिंग कौन सा, एक करनाल था, एक पिंजौर था, एक आपका हिसार था, तीनों आपको ध्यान रखनी। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे है कि आपका हरियाणा में कौन सा गुरुद्वारा जो है गुरु गोविंद सिंह की याद में बनाया गया है, गुरु गोविंद सिंह जो कि आपके दसवें गुरु जो थे सिखों के, उनकी याद में बनाया गया। तो कौन सा रहेगा आपका, बनेगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे, जो कि गुरुद्वारा राजघाट जो रहेगा, गुरुद्वारा राजघाट ये आपका कहाँ पे, कुरुक्षेत्र में पड़ता है, कुरुक्षेत्र में, और ये जो है आपके दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह की याद में इसको बनाया गया था, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा कौन सा टोपियों वाला गुरुद्वारा, तो टोपियों वाला गुरुद्वारा आपका कहाँ पे है, तो कैथल में है, और इसमें ये आपका कौन सा है, हिंदू और सिख की आपकी जो एकता के लिए वाला फेमस है टोपियों वाला गुरुद्वारा। यहाँ पे गुरुवाणी और जो आपकी सुबह सुबह जो है आरती दोनों एक साथ की जाती है। और इसका जो है टोपियों वाला क्यों नाम है, क्योंकि यहाँ पे जो संत रहते हैं, जो यहाँ पे काम करते हैं, जो संत महात्मा जो रहते हैं वो क्या करते हैं, टोपी पहनते हैं, तो इसीलिए इसका नाम क्या है, टोपियों वाला गुरुद्वारा जो है रखा गया है। इसके अलावा और कौन सा गुरुद्वारा पंजोखरा साहिब जो दिया हुआ है ये आपका कहाँ पे पड़ता है, तो ये आपका अंबाला में पड़ता है। गुरुद्वारा पंजोखरा साहिब कहाँ पे, अंबाला में पड़ता है। और ये किसके लिए फेमस है, तो आपके आठवें गुरु जो थे, आठवें गुरु कौन थे, तो श्री हरकिशन गुरु हरकिशन साहिब, जो हरकिशन साहिब गुरु जो थे, हरकिशन गुरु हरकिशन, इनकी याद में जो है बनाया गया था कौन सा, आठवां, आठवें गुरु जो थे कहाँ पे, अंबाला में गुरुद्वारा पंजोखरा साहिब जो रहेगा। इसके अलावा आपका अंबाला में आपको पता है सूरजकुंड गुरुद्वारा भी आपका जो अंबाला में रहेगा। ये सारी चीजें आप नोट करोगे, यहाँ से क्या है एग्जाम में क्वेश्चन आने की काफी ज्यादा प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि गुरुद्वारे से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। राइट आंसर बनेगा कौन सा, option number B gurdwara Rajghat. इसके बाद नेक्स्ट कि in which district Haryana the Kalpana Chawla government medical college जो है आपका 2017 में स्थापित किया गया। तो आपको दोनों चीजें यहाँ से ध्यान रखनी है कि जो आपका कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज जो है इसकी स्थापना कब 2017 में हुई थी और कहाँ पे हुई, तो कहाँ पे करनाल में हुई। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर करनाल। अब आपको दूसरी चीज ये ध्यान रखनी है, करनाल से जो है आपका कौन सा, करनाल से, करनाल में तो आपका कौन सा ये आपका कॉलेज रहेगा कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज। लेकिन अगर आपसे पूछ ले कल्पना चावला तारामंडल जो है वो कहाँ पे है, तो ये आपका कुरुक्षेत्र में रहेगा। तो दोनों चीज आप ध्यान रखोगे, दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होनी। काफी सारे क्वेश्चन ऐसे जो आपको कंफ्यूज करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट, और यहाँ पे जो दिया हुआ देखिए रोहतक, रोहतक से आपका किसका, चौधरी छोटू राम का, जो चौधरी छोटू राम का जो है वो जन्म कहाँ से आपके रोहतक के गढ़ी सांपला से, जिनका नाम क्या कर दिया गया गढ़ी सांपला का छोटू राम नगर जो वो नया नाम कर दिया। लेकिन जो आपके छोटू राम यूनिवर्सिटी जो है वो कहाँ पे है, छोटू राम यूनिवर्सिटी वो आपके कहाँ पे, आपके मुरथल सोनीपत में पड़ेगी, सोनीपत में पड़ेगी। इसके अलावा जो आपका छोटू राम जो आपका तापीय परियोजना है, तापीय परियोजना ये आपकी कहाँ पे है, तो ये आपकी यमुनानगर में रहेगी। तो आपको ये तीनों चीजें देखिए इस तरह से क्या है, कई बार एग्जाम में यहाँ से हमें थोड़ा डाउट हो जाता है। जैसे आपका नाहर सिंह स्टेडियम कहाँ पे है, नाहर सिंह स्टेडियम, तो ये आपका कहाँ पे फरीदाबाद में रहेगा। और नाहर सिंह आपका वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है, तो आपका अभ्यारण्य रेवाड़ी में रहेगा। तो ये कुछ एक जो आपके डबल डाटा जो रहेंगे इनको आप अच्छे से कवर करनी है कि क्या चीज कहाँ पे है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए बाईसवां जो रहेगा कि हरियाणा के राज्य विधानमंडल में डैश के पूर्व अनुमोदन से धन विधेयक जो है प्रस्तुत किया जाता है, तो किसके द्वारा, ये राज्यपाल के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका ये राइट आंसर रहेगा। ये क्वेश्चन जो आपका कौन से ग्राम सचिव का जो एग्जाम हुआ था उसमें भी आपका पूछा गया था, बिल्कुल डिट्टो क्वेश्चन था। और यहाँ पे कौन सा धन विधेयक जो दिया गया है, तो कौन सा आर्टिकल 110 में आता है धन विधेयक या मनी बिल इसको बोल सकते हैं। और ये धन विधेयक कहाँ पे पेश होता है, तो ये लोकसभा में पेश किया जाता है। कहाँ पे, लोकसभा में इसको पेश किया जाता है। और ये किसके द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, आपके राज्यपाल के द्वारा पेश किया जाता है। राइट आंसर बनेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। इसके अलावा क्या है, आपके गवर्नर से एक क्वेश्चन और पूछा गया था, जो आपके एचपीएससी, एचपीएससी के जो आपके सदस्य है, जो आपके स्टेट के पब्लिक सर्विस कमीशन के सदस्य है, उनकी नियुक्ति किसके द्वारा, तो गवर्नर के द्वारा की जाती है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है कि 1966 में जो हरियाणा बनने के समय इसका एकमात्र इंजीनियरिंग महाविद्यालय जो है कहाँ पे था, तो ये कुरुक्षेत्र में था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। ये क्वेश्चन दो तीन बार घुमा घुमा के पूछा गया। उन्नीस में जो इसकी स्थापना की गई कहाँ पे, कुरुक्षेत्र में। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका वो राइट आंसर रहेगा। इसके अलावा कुरुक्षेत्र में आपकी कौन सी कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी जो रहेगी, के यू के जिसको बोला जाता है, इसकी स्थापना कब हुई, तो उन्नीस सौ छप्पन में जो इसकी स्थापना हुई थी कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की। इसका जो उद्घाटन किसके द्वारा किया गया, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा जो है इसका उद्घाटन किया गया। और इसमें शुरू में जब ये बना था तब इसमें सिर्फ जो आपका संस्कृत विभाग हुआ करता था। अभी जो है कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी जो है इसके वाइस चांसलर कौन है, तो सोमनाथ सचदेवा। सोमनाथ सचदेवा जो है अभी प्रेजेंट टाइम में इसके जो वाइस चांसलर जो है वो रहेंगे, या एस एन सचदेवा भी ये दिया जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए कि डैश मस्जिद जो है बाबर के द्वारा इब्राहिम इब्राहिम लोदी के पर जो है विजय के उपलक्ष्य में बनाई गई थी, तो हमने अभी डिस्कस किया था 1526 का युद्ध जो हुआ था उसके बाद जीतने के बाद काबुली बाग। अब मैंने आपको पहले भी बताया था एचएसएससी के इतने सारे क्वेश्चन मैं आपको दिखाऊंगा जिनमें क्या है हिंदी और इंग्लिश में काफी ज्यादा मिस्टेक है, तो आप जब भी क्वेश्चन करो साथ में क्या है आप इंग्लिश भी इसकी इंग्लिश की स्टेटमेंट जो वो जरूर देखें। यहाँ पे इंग्लिश का इन्होंने डायरेक्ट ट्रांसलेशन किया, देख ले काबुली को इसने क्या कबूली शाह लिख रखा है, तो ये काबुली बाग मस्जिद जो वो आपकी रहेगी कौन सा ऑप्शन नंबर ए जो है वो थर्टी सिक्स का राइट आंसर रहेगा और यही जो आपके ऑफिशियल आंसर की में दिया गया है। इसके अलावा कौन सा यहाँ पे जो लाट की मस्जिद दी हुई है आपकी कहाँ पे है, तो हिसार में आपकी लाट की मस्जिद रहेगी। और आपकी लाल मस्जिद जो दी हुई है ये आपकी कितनी, आपकी हरियाणा में दो है, एक तो आपकी रोहतक में है लाल मस्जिद, एक आपकी कहाँ पे रेवाड़ी में रहेगी। तो रोहतक और रेवाड़ी में दो है और जो रेवाड़ी वाली जो है वो आपकी किसकी अकबर के टाइम में बनाई गई थी रेवाड़ी वाली आपकी लाल मस्जिद, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा जो ऑप्शन नंबर थ्री जो दिया हुआ है यहाँ पे अंजुमन जमा, ये अंजुमन जामा मस्जिद है जो कि आपकी कहाँ पे गुरुग्राम में पाई जाती है। गुरुग्राम पाई क्या, गुरुग्राम में है आपकी कौन सी अंजुमन जामा मस्जिद इसको बोला जाता है, कहाँ पे गुरुग्राम में रहेगी। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया इसका राइट आंसर बनेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर ए काबुली शाह या काबुली बाग मस्जिद बोला जाता है। अब देखिए जो फाग नृत्य जो है किस माह में किया जाता है, तो फाग नृत्य आपका कौन सा फाल्गुन में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका वो राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कि भारत में आपके खेलों के लिए एक अलग महाविद्यालय बनाने वाला उच्चतर शिक्षा का पहला संस्थान कौन सा था, तो कौन सा, तो यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन काफी ज्यादा डाउट में था क्योंकि यहाँ पे अलग अलग डाटा दिए गए थे, कई जगह पे आपका चंडीगढ़ का भी था, कई जगह पे आपका कुरुक्षेत्र का भी था और कई जगह पे आपका कौन सा हिसार भी दिया हुआ था। अब यहाँ पे एग्जैक्ट हमारा आंसर आ चुका है कौन सा, तो आपका एच यू हिसार जो इसका राइट आंसर दिया गया है एच एस एस सी के द्वारा ऑफिशियल आंसर की में, तो इसके अकॉर्डिंग कौन सा ऑप्शन नंबर बी बनेगा। काफी नया सा क्वेश्चन है, ये पहले पूछा नहीं गया तो इसलिए आपको ध्यान रखना है। इन दिनों में तो हालांकि दो तीन बार पूछा गया लेकिन पहले के पेपरों में नहीं पूछा गया था, तो ये आपको ध्यान रखना है कि आपका dash was the first institute of higher learning to create a separate college for sports in India, कौन सा हो जाएगा आपका H U Hisar, option number B जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। I think clear होगा। इसके बाद नेक्स्ट इसके बाद नेक्स्ट है कि कलसिया के राजा ने जो है हरियाणा के डैश के शहर में एक किला बनवाया था, तो कहाँ पे बनवाया था, ये छछरौली में, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका वो राइट आंसर रहेगा। जो आपका कलसिया फोर्ट भी इसको बोल सकते हैं, कलसिया फोर्ट या कलसिया का किला आपका कहाँ पे छछरौली में रहेगा, कहाँ पे यमुनानगर में। यमुनानगर जो इसका पुराना नाम कौन सा अब्दुल्लापुर हुआ करता था, पेपर सिटी इसको बोला जाता है। ये भी कई बार एग्जाम में, अभी के एग्जाम में पूछा गया है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, और इसके साथ ही क्या है जो आपकी कैपिटल जो है आपकी कौन सी छछरौली जो वो क्या कैपिटल हुआ करती थी किसकी आपकी कलसिया की। और इसके साथ ही जो आपका कलसिया फोर्ट जो है ये किसके द्वारा बनाया गया, तो राजा राजा रणजीत सिंह के द्वारा बनाया गया, राजा रणजीत सिंह के द्वारा जो है कलसिया का फोर्ट बनाया गया, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो दिया गया 49 की मारकंडा नदी जो है सरस्वती के इस स्थान पर आकर मिलती है। तो देखिए ये वाला वही क्वेश्चन है जो हर बार मैं आपको करवाता हूँ, कई बार एग्जाम में पूछा गया। मारकंडा नदी पुराना नाम अरुणा है, तीन ही क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में घूम फिर के पूछेंगे। पुराना नाम अरुणा है और हरियाणा में कहाँ से प्रवेश करती है, अंबाला से प्रवेश करती है और जाके कहाँ पे मिलती है, कुरुक्षेत्र की सनीसा झील में जाकर ये मिल जाती है। तो राइट आंसर बनेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। और ये क्वेश्चन भी दो तीन बार पूछा जा चुका है, तो आपको ध्यान रखना है, right answer option number D. इसके बाद नेक्स्ट भारतीय मुक्केबाजी के जो आपके शक्ति ग्रह या हम क्या पावर हाउस इसको बोल सकते हैं, तो देखिए आपका पावर हाउस का भी क्या बना दिया इन्होंने, शक्ति ग्रह बना दिया के नाम पर जो है प्रसिद्ध मुक्केबाजी क्लब, आपका जो बॉक्सिंग क्लब जो पूछा गया कहाँ पे है, तो कौन सा आपका भिवानी में हो जाएगा, कौन सा भिवानी बॉक्सिंग क्लब रहेगा, कौन सा ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। भिवानी जो बॉक्सिंग क्लब जो है किसके द्वारा, तो आपके कैप्टन हवा सिंह के द्वारा, हवा सिंह के द्वारा, और दूसरा कौन से जो आपके मास्टर जगदीश सिंह के द्वारा जो है इसको बनाया गया था, कौन सा भिवानी बॉक्सिंग क्लब, ये आपको ध्यान रखना। और कहाँ पे रहेगा, भिवानी में। और बॉक्सिंग के कारण ही जो इसको क्या मिनी क्यूबा जो है वो बोला जाता है, मिनी क्यूबा या बॉक्सिंग का पावर हाउस, जैसे इसने बोला यहाँ पे पावर हाउस है, तो ये आपका किसको भिवानी को बोला जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पे ये राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने जो क्वेश्चन है राणा निमंत्रण या किसके, ये तो खुशीराम शर्मा के, ऑप्शन नंबर बी, ये तो पहले भी क्वेश्चन आ चुका है कई बार। राणा निमंत्रण एक आपकी युद्ध चरित्र है, एक आपकी गो, गुरु गोविंद सिंह है, ये तीनों की तीनों रचनाएं किसकी है, तो खुशीराम शर्मा के जो है ये रचनाएं हो जाएगी। और इसके अलावा क्या है, जो पहले आपके ये खुशीराम शर्मा कौन है, तो दूसरे आपके राजकवि रहेंगे, दूसरे राज्य कवि या राजकवि रहेंगे। पहले कौन थे, तो उदय भानु हंस जो है वो पहले थे, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा उदय भानु हंस जो है इनकी रचना जो है वो आपकी पूछी गई थी, तो कौन सी थी, देशा में देश हरियाणा जो है वो तो सॉरी हाँ जो देशा में देश हरियाणा जो है ये किसकी, उदय भानु हंस की रचना है, ये भी एग्जाम में पूछा गया। यहाँ पे राइट आंसर बनेगा कौन सा, Khushiram Sharma, option number B जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट, और राजाराम शास्त्री की जो एक प्रसिद्ध रचना है कौन सी है, कमेंट कर देना, ये दो तीन बार हमने पहले भी डिस्कस किया है। निम्न में से किस मुख्यमंत्री का कार्यकाल जो है वो सबसे लंबा कार्यकाल रहा है, ये यहाँ पे पूछा गया, तो किसका, तो कौन सा ऑप्शन के अकॉर्डिंग कौन सा बनेगा, फिफ्टी का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि HSSC ने भी यही आंसर जो है इसका राइट आंसर दिया है, बंसीलाल। क्योंकि आपका कौन सा सबसे लंबा कार्यकाल अगर पूछ ले तो ग्यारह साल और आपका कितने दस मंथ, ग्यारह साल दस मंथ या मान सकते हैं चार हजार तीन सौ सत्रह दिन जो है वो किसका था, तो ये भजन लाल का था। भजन लाल का आपका हरियाणा का चाणक्य जिनको बोला जाता है, भजन लाल का आपका टाइम पीरियड कितना था, तो चार हजार तीन सौ सत्रह दिन था, और बंसीलाल का कितना था, तो चार हजार दो सौ अड़सठ दिन था। अब यहाँ पे भजन लाल ऑप्शन में दिया नहीं हुआ तो किसको एग्जैक्ट मानेंगे, ऑप्शन नंबर डी बंसीलाल को जो इसका राइट आंसर माना जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, तो पहले आपके कौन थे, तो भगवत दयाल शर्मा यहाँ पे दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि आपके सामने की जो दिया गया अपनी बेटी अपना धन योजना जो है, इसमें किसके, इसके अंतर्गत जो है हरियाणा राज्य सरकार गरीब कन्याओं को जो है वो धन देगी, तो कितने साल की उम्र तक जो है आपको देगी, तो यहाँ पे कौन सा the money to the poor at dash their age, तो कौन सी एज रहेगी, तो यहाँ पे अट्ठारह साल एज रहेगी ऑप्शन नंबर बी। लेकिन यहाँ पे दिया क्या गया ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर दिया गया। बाकी इसके बारे में मैंने तो कंफर्म कर लिया कि अठारह साल की एज होने के बाद कितना यहाँ पे जो है पच्चीस हजार रुपये जो दिए जाते हैं अठारह साल की एज होने के बाद। अब देखते हैं इसका राइट आंसर क्या बनता है, ऑप्शन नंबर सी जो है HSSC ने दिया है, अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर बी बनेगा। बाकी जो है आप भी कमेंट करके इसके बारे में बता देना। इसके बाद नेक्स्ट जो रहेगा 62 यहाँ पे कि रंग महल मुगल शासक जो है डैश के काल में आपका बुरिया में जो आपका रंग महल बनाया गया था, खूबसूरत महल, ये किसके काल में बनाया गया था, तो किसके काल में बुरिया का रंग महल कौन सा यहाँ पे कौन सा रहेगा, ये देखिए बुरिया का रंग महल बोला जा सकता है, ये आपका किला बोला जा सकता है, ये आपका कहाँ पे रहेगा, तो आपका ऊपर लिखता हूँ यहाँ पे।
बुढ़िया का रंग महल, रंग महल या हम कह सकते हैं क्या, किला, किला या रंग महल दोनों के दोनों ये आपके कहाँ पे है, ये आपका यमुना नगर में पड़ता है। कहाँ पे? यमुना नगर में पड़ता है। और ये जो है कहाँ पे, तो एक तो यमुना नदी के किनारे पड़ता है, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, यमुना नदी के किनारे आपका जो है ये पड़ता है। और ये किसके समय में, तो शाहजहां के टाइम में इसको बनाया गया था। कौन सा? ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। कौन सा? शाहजहां के टाइम में इसको बनाया गया था। और इसके अलावा आपका कौन सा, ये कहाँ पे है, तो यमुना नगर में। यमुना नगर में आपका एक तो बुढ़िया का किला हो जाएगा, इसके अलावा एक कौन सा, साढोरा का किला रहेगा, साढोरा का किला। और साढोरा कौन सा है, आपकी यमुनानगर की आरक्षित सीट जो है विधानसभा की कौन सी, साढोरा रहेगी, ये भी आपको ध्यान रखना है। और साढोरा का किला भी आपका कहाँ पे, यमुनानगर में पड़ेगा। इसके अलावा छछरौली का तो हमने अभी पढ़ाई है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए कि जो आपका रैपिड मेट्रो रेल जो है गुरुग्राम के संबंध में कौन सा कथन सत्य है। देखिए दोबारा से ये वाला क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ये वाला क्वेश्चन लगातार दो पेपरों में पूछा है एक ही दिन की शिफ्ट में। तो कौन सा, it is a India's first fully private metro funded metro, option number A जो है इसका ये राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट, इसके बाद नेक्स्ट की आपका हरियाणा के हिसार जिले में अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी इसका नेतृत्व किसने किया था। देखिए हम पहले भी डिस्कस किया है कि जब आपकी सबसे पहले कहाँ पे आपकी अंबाला कैंट में शुरू हुई, कहाँ पे तेरह मई, तेरह मई अठारह सौ सत्तावन को हरियाणा में कहाँ से अंबाला की आपकी अंबाला कैंट से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति स्टार्ट हुई थी। इसके बाद कहाँ पे आपका हिसार में एक छोटा सा विद्रोह हुआ था, कब, सत्रह जून अठारह सौ सत्तावन, सत्रह जून अठारह सौ सत्तावन को एक छोटा सा विद्रोह हुआ था। वो किसने किया था, तो वो आपका नूर मोहम्मद खान है। नूर मोहम्मद खान ने जो है, मोहम्मद खान ने ये नेतृत्व किया था, इसे जो छोटा सा विद्रोह किया था किसने, नूर मोहम्मद खान ने। और इसके बाद जो है इनको मार दिया गया था, यानी इनको फांसी दे दी गई थी नूर मोहम्मद खान को। इसके बाद दोबारा से क्या है, एक एक और यहाँ पे जो बंदा आया कौन, मोहम्मद आजम, जो कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर है। इसने क्या किया, यहाँ पे जो है आपके अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में हिसार से नेतृत्व किया था। कहाँ से, हिसार से। और हिसार से नेतृत्व करने के बाद क्या है, बाद में सत्रह जुलाई, सत्रह जुलाई आपका, सत्रह जुलाई अठारह सौ सत्तावन को क्या है, कोर्टलैंड की आपका नेतृत्व में एक सेना भेजी गई और हिसार को कैप्चर कर लिया गया। बस ये ध्यान रखना है किसके, कोर्टलैंड के नेतृत्व में। यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का, मोहम्मद आजम ने जो है नेतृत्व किया था, ऑप्शन नंबर बी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि जूही चावला को जो है मिस इंडिया का किरीट, जो, जो आपका मिस इंडिया का क्राउन जो है कब मिला था, तो कब, 1984 में। ये क्वेश्चन कितनी बार, दो बार रिपीट हो चुका है। कौन सा, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर बनेगा। यही डिटो क्वेश्चन जो कि जूही चावला को मिस इंडिया का खिताब जो है कब मिला था, 1984 में। संबंध इनका कहां से रहेगा, तो अंबाला से इनका संबंध रहेगा। कौन सा, जूही चावला का, तो राइट आंसर बनेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे। नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि हरियाणा में जो आपका तीज का त्योहार है जो डैश माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है, तो कौन सा हो जाएगा, तीज माह का कौन कब किया जाता है, आपका श्रावण मास के सावन जिसको बोला जाता है, सावन माह की तीज को यानी तृतीया को आपका कौन सा तीज त्योहार जो है वो मनाया जाता है, तो कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर है। इसके अलावा आपका भाद्रपद या भादो जो दिया हुआ है इसमें आपका कौन सा फाग जो आपका रहेगा फाग नृत्य। इसके अलावा सॉरी फाग क्या, भाद्रपद में आपका कौन सा छड़ी नृत्य जो है या गुगा नवमी जो आपका कौन सा भाद्रपद महीने में आता है। इसके अलावा आपका कौन सा यहाँ पे जो फाल्गुन में आपका कौन सा फाग नृत्य किया जाता है, तो बच्चे आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र एनडीआरआई जो है कहाँ पे स्थित है? तो कहाँ पे हो जाएगा? करनाल में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर है। अब ये तो मैं बताऊंगा नहीं कि कब स्थापना की गई थी, क्योंकि ये तो मैं आपसे पहले ही पूछ चुका हूँ, तो आपको ये क्वेश्चन तो बताने बताने है। करनाल में आपका ऑप्शन नंबर जो बी है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा करनाल में आपका और कौन सा है? तो आपका मिट्टी लवणता अनुसंधान केंद्र, मिट्टी लवणता अनुसंधान केंद्र है जिसकी स्थापना कब? 1969 में की गई थी। इसके अलावा आपका करनाल का ही कौन सा एक गाँव था, कौन सा? सिरसी। ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था, सिरसी गाँव जो कि आपका पहला हरियाणा का गांव जिसको लाल डोरा मुक्त किया गया था, लाल डोरा मुक्त किया गया था, कौन सा? करनाल का सिरसी गांव था। इसके अलावा अभी आपने कौन सा क्वेश्चन किया? आपका कल्पना चावला वाला, कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज का क्वेश्चन किया, जो कि कब स्थापना की गई इसकी? दो हज़ार सत्रह में इसकी स्थापना की गई। ये अभी जस्ट थोड़ी देर पहले हमने क्वेश्चन किया है, कहां पे रहेगा? करनाल में रहेगा। इसके बाद और करनाल की आपकी आरक्षित सीट कौन सी रहेगी? तो नीलोखेड़ी आरक्षित सीट रहेगी, नीलोखेड़ी। और यहाँ नीलोखेड़ी में आपका कौन सा है? तो आलू अनुसंधान केंद्र है, जो कि क्वेश्चन में पूछा गया था, I think आपको याद भी होगा, आलू अनुसंधान केंद्र, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए यहाँ पे नेक्स्ट आपका एक ये झज्जर जो दिया हुआ इसमें आपका कौन सा? तो झज्जर की आरक्षित, सॉरी झज्जर की आरक्षित सीट कौन सी हो जाएगी? तो झज्जर इसकी रहेगी। और उसके अलावा फरीदाबाद की आपकी कोई आरक्षित है ही नहीं। इसके अलावा हिसार की कौन सी? उखलाना, हिसार की आरक्षित सीट रहेगी, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा क्वेश्चन में दिया गया कि यह झील हरियाणा के थानेसर में स्थित है और किताब उल हिंद में इसका भी उल्लेख है। ये क्वेश्चन देखिए यहाँ पे भी दोबारा से रिपीट हुआ है, पहले जो जुलाई के मंथ में एग्जाम हुए थे तब भी ये क्वेश्चन पूछा गया, तो यहाँ पे दोबारा से भी पूछा गया। और कौन सा? किताब उल हिंद बुक जो है किसकी? अलबरूनी की किताब है, किसकी? अलबरूनी की। और इसमें किसका उल्लेख है यहाँ पे? तो ब्रह्म सरोवर झील का है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। किसका? ब्रह्म सरोवर झील का। इसके अलावा जो यहाँ पे सनहित दी हुई है, देखिए हमने अभी डिस्कस किया था कौन सा? सात नदियों का संगम जो है, सात नदियों का संगम किसको बोला जाता है? तो आपका सनहित सरोवर झील को कहाँ पे? कुरुक्षेत्र में ये रहेगी, कहाँ पे? कुरुक्षेत्र में। इसके अलावा सूरजकुंड झील जो दी हुई है ये आपकी कहाँ पे है? तो फरीदाबाद में है। ग्यारहवीं शताब्दी में किसके द्वारा? तोमर वंश के द्वारा जो बनाई गई थी कौन सी? सूरजकुंड झील कहाँ पे? फरीदाबाद में रहेगी। इसके अलावा कौन सी? बड़खल झील उन्नीस सौ सैंतालीस में स्थापना की गई, कहाँ पे? फरीदाबाद में। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया। ये सारी की सारी चीजें आपको नोट करनी है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए कि निम्न में से कौन सा बैराज जो है यमुना नदी पर बनाया गया है, तो कौन सा हथनीकुंड हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर है। ताजे वाला बैराज को इसने रिप्लेस किया है कब? उन्नीस सौ निन्यानवे में आके। एक बार कई, कई बार क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं तो ये हम ध्यान नहीं करेंगे और यानी डिस्कस नहीं करेंगे। देखिए मसानी बांध जो दिया हुआ मसानी किस पे आपका साइबी नदी पे रहेगा, कहाँ पे? रेवाड़ी में आपका मसानी डैम रहेगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। हथनीकुंड आपका किस पे? यमुना पे रहेगा। इसके अलावा यमुना पे और कौन से हैं? तो आपके रेणुका, किसाऊ, लखवार, ये सारे के सारे यमुना नदी के आपके बांध रहेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं और हथनीकुंड, इसके बारे में मैंने आपको हर बार बताया कि राज्य का सबसे बड़ा कंक्रीट से बना हुआ डैम अगर बोले तो आपका हथनीकुंड रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट उन्नीसवां क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दिया गया है कि यदि नृत्य, यह नृत्य जो दिया गया है हरियाणा के लड़के के जन्म के छठे दिन किया जाता है और इसका किस नाम से जाना जाता है, आप इसका आंसर कीजिए। देखिए यहाँ पे क्या रहेगा इसका कि आपका हरियाणा के जो लड़के के जन्म के छठे दिन किया जाता है तो कौन सा रहेगा यहाँ पे? छठी नृत्य, ऑप्शन नंबर ए जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। इसमें क्या है, आपकी गेहूं की बालियां जो है, रोटी जो उबली हुई रोटियां, इस तरह का जो है इसमें कुछ दिया जाता है, एग्जैक्ट मुझे ध्यान नहीं, आप बता देना। और इसके साथ ही आपका दो नृत्य जो मैंने आपको हर बार बताता हूँ, आपको उनमें कंफ्यूज नहीं होना, इनमें हमेशा कंफ्यूजन रहती है। एक तो आपका खेड़ा है, एक आपका खोड़िया है, ये दोनों नृत्य है। देखिए जो आपका खेड़ा नृत्य जो है ये किसके लिए किया जाता है और खोड़िया, खोड़िया तो जो आपका किसके विवाह के बाद किया जाता है, जब पीछे से जो है महिलाएं बारात जाने के बाद महिलाएं करती है वो आपका खोड़िया। और खेड़ा जो है ये आपका किसका, तो ये आपका दुख का प्रतीक है, जब बुजुर्ग व्यक्ति जो गुजर जाता है उसके बाद महिलाओं के द्वारा जो है खेड़ा नृत्य जो है वो किया जाता है, तो ये ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है यहाँ पे कि हरियाणा के इस जिले के क्षेत्रफल के अनुसार सबसे कम वन कहाँ पे होंगे, तो सबसे कम कहाँ पे, देखिए क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग आपको दोनों चीज ध्यान रखनी है, एक तो क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग, एक परसेंटेज के अकॉर्डिंग। मैंने आपको पहले भी बताया था जब हमने ये पेपर डिस्कस किया था, तो सबसे कम क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग कहाँ पे है, सबसे कम पलवल पे है। दूसरा नंबर किसका आता है, तो पानीपत का आता है, पलवल, उसके बाद पानीपत, उसके बाद किसका, तो उसके बाद आपका फतेहाबाद का नंबर आता है, सॉरी हाँ फतेहाबाद। तो ये तीनों के तीनों यहाँ पे ध्यान रखने, पहले नंबर पे आपका पलवल, दूसरे पे पानीपत, तीसरे पे आपका फतेहाबाद। और परसेंटेज में आपका किसका आता है, तो परसेंटेज में आपका फतेहाबाद आता है पहले नंबर पे, दूसरे पे आपका जींद आता है और तीसरे पे आपका कौन सा, सोनीपत आता है। तो ये तीनों आपको ये भी ध्यान रखने हैं। अब देखिए यहाँ पे इसने क्या पूछा है, आपका एरिया के अकॉर्डिंग पूछा है क्षेत्रफल में। अब यहाँ पे ना तो ऑप्शन में पलवल है ना आपके पानीपत है, तो कौन सा बनेगा, फतेहाबाद इसका राइट आंसर बनेगा, जो कि दिया गया ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पे ये आपको ध्यान रखना है ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पे वन की बात हुई है तो वन से जुड़ा हुआ आपका एक और क्वेश्चन आया था कि हरियाणा की वन नीति जो है वो कब आई थी, कब लागू की गई थी वन नीति, तो कब 2006 में, ये हमने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। इसके अलावा भारत की आपकी राष्ट्रीय वन नीति अगर पूछ ले तो वो कब आएगी, 1988 आएगी भारत की राष्ट्रीय वन नीति, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है यहाँ पे कि आपका हरियाणा में हनुमान चट्टी के हनुमान गंगा का मिलन किस नदी पे होता है। ये देखिए, ये तो हमारा जो पेपर हम डिस्कस करें ये तो आपका 9 अगस्त का है। अभी जो लास्ट के एग्जाम में जो हुए थे 19-20 के आसपास, उसमें भी ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था। तो राइट आंसर कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा यमुना। ये तीसरी बार इन आपके जुलाई और अगस्त को मिलाकर तीसरी बार ये वाला क्वेश्चन रिपीट हुआ है। कौन सा, हनुमान गंगा का मिलन कहाँ पे, यमुना नदी में होता है। और यहाँ पे क्या है, जो त्रिवेणी संगम होता है, कौन सी, गंगा यमुना सरस्वती जो उनका मिलन होता है उसको आपका ये बोला जाता है। तो राइट आंसर बनेगा कौन सा, option number B Yamuna. Yamuna जो है लंबाई कितनी है, 320 किलोमीटर की सीमा बनाती है हरियाणा में। और ये किसकी, गंगा जो नदी है, गंगा नदी उसकी सबसे बड़ी सहायक नदी अगर पूछा जाए तो वो कौन सी, यमुना नदी रहेगी। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा कृष्णावती दक्षिण हरियाणा की, इसके अलावा दोहन आपकी दक्षिण हरियाणा की नदी है। कृष्णावती सॉरी जो दोहन जो दिया हुआ है इसकी आपकी लंबाई कितनी है, तो ये आपको ध्यान रखना है। दोहन की आपकी पचास किलोमीटर लंबाई है और ये कहाँ से, ढोसी की पहाड़ी से निकलती है और बाद में जाकर किसमें, आपकी साइबी नदी में मिल जाती है। मारकंडा से तो कई बार हमने वैसे क्वेश्चन डिस्कस कर लिया। और इसके साथ ही जो कृष्णावती नदी जो दी हुई है यह भी आपकी दक्षिण हरियाणा की नदी है और ये आपकी राजस्थान की अरावली पहाड़ियों से निकलती है और बाद में ये क्या है आपकी लुप्त हो जाती है रेवाड़ी से आकर कहाँ पे झज्जर में, तो ये आपको ध्यान रखना है। और राइट आंसर बनेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे यमुना। आई थिंक क्लास काफी ज्यादा बड़ी हो चुकी है तो इसको एक बार यहीं पे विराम देते हैं और नेक्स्ट क्लास जो जल्दी आ जाएगी। अभी देखिए धीरे धीरे हम क्या करेंगे, हरियाणा के आपके जितने भी डाउट वाले क्वेश्चन वो सारे आपके क्लियर किए जाएंगे, ये अपनी गारंटी है। और इसी तरह से जो आपकी सब्जेक्ट वाइज क्लासेस चलती रहेगी। ये हमारा हरियाणा का I think चौथा पांचवा पार्ट है, तो इससे पहले जितने भी पार्ट है उसकी सारे की एक प्ले लिस्ट बनाकर उसको एक में डाल दिया जाएगा, तो आप जाकर उसको दोबारा से देखें अगर आपने पहले की क्लासेस नहीं देखी है। काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपके डाउट वाले थे, जो HSSC की ऑफिशियल आंसर के आने के बाद सारे के सारे डाउट वाले क्वेश्चन जो वो कवर हो जाएंगे। I think आपको क्लास अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो इसके बारे में अपना रिव्यू जरूर दें और क्लास को शेयर भी कर दिया करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी जो है हमारे साथ जुड़ सकें। और ये छोटा सा एक हमारी तरफ से प्रयास है ताकि जो है आपको आने वाले एग्जाम्स में इसमें हेल्प मिल सके। क्लास अगर अच्छी लगे तो इसको लाइक जरूर करें और पीडीएफ जो आपको पता है थोड़ा सा इसमें टाइम लग रहा है उसके लिए सॉरी, क्योंकि पीडीएफ अभी तक जो है हाफ ही अवेलेबल हुई है। कुछ एक पीडीएफ अभी हर रोज जो है एक आधे बच्चे हमारे पास Send कर रहे हैं, किसी, किसी बच्चे के पास अगर पड़ी है और तो वो भी हमारे पास Send कर सकते हैं, ताकि सारी एक साथ जो है सभी बच्चों के साथ शेयर की जाए और उनको जो है आने वाले एग्जाम्स के लिए वो उसकी प्रिंट निकलवा कर उसकी जो है तैयारी कर सकें। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।